हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Adani Wilmar के स्टॉक के बारे में। फ्रेंड्स, Adani Wilmar के स्टॉक ने आप कह सकते हैं कि अपने जो निवेशक है, इन्वेस्टर्स है, ट्रेडर्स है, उन सभी को एक बड़ा झटका दे दिया है। जी हाँ दोस्तों, स्टॉक के अंदर दोस्तों आज के दिन इंट्राडे में दस आठ परसेंट की गिरावट देखने को मिली। जी हाँ दोस्तों, ऑलमोस्ट आठ परसेंट का मेजर कट आज Adani Wilmar के स्टॉक में देखने को मिला। जो स्टॉक का आप कह सकते हैं अगर 52 वीक हाई का बात करें तो 420 का इसका 52 वीक हाई था एंड करंटली स्टॉक 328 पर ट्रेड कर रहा है। ऑलमोस्ट 90 पॉइंट्स की गिरावट हो गई है। ऑलमोस्ट 25% का फॉल Adani Wilmar के स्टॉक में फ्रॉम हायर लेवल्स देखने को मिल गया है। अब कब दोस्तों Adani Wilmar के स्टॉक में तेजी होगी, कौन सा लेवल अब बचा है दोस्तों जिस लेवल से एक बाउंस बैक आपको Adani Wilmar के स्टॉक में देखने को मिलेगा, और क्या होंगे 22 फरवरी यानी कल के टारगेट स्टॉप लॉस रेजिस्टेंस। तो वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स मार्केट्स की बात कर ले तो आप देख सकते हैं मार्केट्स रेंज बाउंड थे बिल्कुल आज के दिन। रशिया एंड यूक्रेन के कारण आप कह सकते हैं कि मार्केट्स में सारा आप कह सकते हैं कि जो भी आप डाउनफॉल और जो भी तेजी हो रही थी वो सारा उनके आप कह सकते हैं कि उनके बयानों पर हो रही थी, बयानबाजी पर हो रही थी। निफ्टी ने आज ऑलमोस्ट दोस्तों 80 पॉइंट्स की तेजी दिखाई, लेकिन फिर लगभग दो ढाई बजे के आसपास मार्केट में आया एक सडन डाउनफॉल और उस डाउनफॉल में निफ्टी ऊपरी स्तरों से ऑलमोस्ट आपको सौ सवा सौ पॉइंट्स गिरता हुआ देखने को मिला। Sensex 400 points and bank Nifty almost 300 points ऊपरी स्तरों से गैप डाउन में क्लोज हुए हैं। स्टॉक के अपन टेक्निकल्स की बात करें तो टेक्निकली स्टॉक बियरिश जोन में आ गया, एज ऑफ 25% का फॉल आ गया इसमें फ्रॉम हायर हाइस। जी हाँ दोस्तों, फ्रॉम हायर हाइस। स्टॉक के आप सपोर्ट लेवल की बात करें, काफी मेजरली दोस्तों ये चीज होती है कि स्टॉक ने आज अपने ये तीनों रेजिस्टेंस टच नहीं किए एक भी बार, बट आज कह सकते हैं कि सपोर्ट जो पहला सपोर्ट था 346 का वो ब्रेक किया, देन 339 तक गया, देन आप कह सकते हैं कि थर्ड सपोर्ट जो कि 328 है। जी हाँ दोस्तों, तीन सौ अट्ठाईस रुपए का अहम सपोर्ट लेवल अब बचा है। स्टॉक एकदम दोस्तों आप कह सकते हैं कि एक्यूरेटली तीन सौ अट्ठाईस रुपए के लेवल्स पर टिका हुआ है। तो डेफिनेटली ये जो सपोर्ट लेवल है ये एक बाउंस बैक करने का आप कह सकते हैं कि स्टॉक इशारा दे रहा है। अब मुझे लगता है अगर मार्केट्स में अब तेजी होगी तो डेफिनेटली जो जो एक्सेसिव पिटे हुए स्टॉक्स है जैसे कि P N B, B H E L, Tata power, then this Adani Wilmar, Adani power, और आप कह सकते हैं कि जो भी एक्सेसिव पिटा हुआ स्टॉक है, आप कह सकते हैं कि अभी एक दो हफ्ते में जिनका काया पलट हो गई है, तो उन सभी स्टॉक्स में एक तगड़ा बाउंस बैक आप लोगों को देखने को मिलेगा। और Adani Wilmar will be in number one list, क्योंकि स्टॉक आप कह सकते हैं लिस्टिंग एकदम फ्लैट हुआ, देन तेजी आई तो 60% का आप कह सकते हैं कि लगातार सर्किट्स लगते गए, 60% की तेजी आई। देन आप कह सकते हैं कि मार्केट्स में गिरावट आई, देन मार्केट्स ने 25% जो है वो सोक कर लिया इसका तेजी को, तो ऑलमोस्ट 45% की तेजी अभी करंटली स्टॉक में बन रही है। स्टॉक के दोस्तों अपन आज की डील्स की बात करें तो 14 ब्लॉक डील स्टॉक में देखने को मिली। अभी भी दोस्तों स्टॉक आउट परफॉर्म कर रहा है, 0% का मूव है within a month and two point three percent Nifty negative में रहा है। स्टॉक के अगर पीयर्स की बात करें तो आप देख सकते हैं 42,000 करोड़ का मार्केट कैपिटल है दोस्तों Adani Wilmar का, काफी बड़ा मार्केट कैपिटल है।
आप देख सकते हैं एडीएफ फूड नाम की कंपनी जिनका 1400 करोड़ का मार्केट कैपिटल है। एंड आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट 746 चल रहा है इसका प्राइस एंड अडानी विलमार का इससे एकदम आधा रेट पे चल रहा है तीन सौ छब्बीस रुपये। तो डेफिनेटली लॉन्ग टर्म स्कोप तो अपन अगर पीयर कंपैरिजन करके देखें तो लॉन्ग टर्म स्कोप काफ़ी पॉजिटिव है दोस्तों। लॉन्ग टर्म में ये आपको देख सकते हैं ये सारे स्टॉक्स जो अभी आपको डाउनफॉल दिखा रहे हैं वो लॉन्ग टर्म में आपको बहुत अच्छी तेजी करके दिखा सकते हैं। पाँच सौ रुपये तो मिनिमम अडानी विलमार का स्टॉक जाएगा ही जाएगा। बस आपको क्या करना है, पेशेंटली स्टॉक को होल्ड करना है। स्टॉक की क्लोजिंग की बात करें तो थ्री ट्वेंटी सेवन सिक्सटी पर क्लोजिंग दिया है। अपने आप कह सकते हैं कि सपोर्ट लेवल से एकदम नजदीक स्टॉक ने क्लोजिंग दिया है। पंद्रह मिलियन का दोस्तों आज कह सकते हैं कि वॉल्यूम स्टॉक में देखने को मिला है। ऑलमोस्ट डेढ़ करोड़ स्टॉक्स आज के दिन ट्रेड हुए। ऑलमोस्ट छब्बीस रुपए की गिरावट दोस्तों आज इंट्राडे में स्टॉक में देखने को मिली है। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं अडानी विलमार के इंट्राडे चार्ट पर एंड कल के लॉन्ग टर्म के intraday target stop loss as resistance पर चर्चा करते हैं। तो फ्रेंड्स अपन अडानी विलमार के इंट्राडे चार्ट्स पर आ गए। आप देख सकते हैं स्टॉक ने ओपन किया तीन सौ बावन पे एंड हाई लगता है लगभग 326 का। स्टॉक ने तेजी करी बट आप कह सकते हैं कि जैसे ही स्टॉक तेजी करता मार्केट में आ जाता है एक शार्प फॉल। अगर मार्केट और इसका आप कंपैरिजन करेंगे तो एकदम सेम रहा है। मार्केट ने जब भी डिप दिया तब स्टॉक ने डिप दिया। आप देख सकते हैं तीन सौ छप्पन रुपए तक का लेवल गया एंड देन अचानक से स्टॉक में गिरावट आती है एंड तीन सौ छब्बीस रुपए के लेवल्स पर स्टॉक ट्रेड करता है। देन फिर तेजी आती है, स्टॉक थ्री फोर्टी रुपीज तक के लेवल्स पर आता है। देन फिर एंड में लगभग आपको एक बजे से डेढ़ बजे तीन बजे के बीच में स्टॉक फिसलता हुआ देखने को मिलता है। अगर दोस्तों इसके वन मंथ के चार्ट दिखाऊं तो ऑलमोस्ट टू ट्वेंटी सेवन पर दोस्तों स्टॉक का लिस्टिंग आया था सिक्स मंथ्स के चार्ट पर एंड टू सिक्सटी एट पर दोस्तों आप कह सकते हैं कि ओपन हुआ। देन लगभग दोस्तों चार सौ रुपये तक का हाई, इसका फिफ्टी टू वीक हाई देख सकते हैं, चार सौ बीस रुपये का फिफ्टी टू वीक हाई है एंड आई थिंक सो कल के दिन तीन सौ बीस का लेवल छू जाएगा। तो डेफिनेटली हायर लेवल्स से काफ़ी ज़्यादा गिरावट हो गई है स्टॉक में। और डेफिनेटली जो आप इन्वेस्टर्स है, जो आप निवेशक है, उनको ये टाइम पर आपको पैनिक सेल नहीं करना है, आपको स्टॉक को बाय करना है। दोस्तों कल के लेवल्स की मैं बात करता हूँ। कल अगर दोस्तों आप 328 के लेवल्स पर बाइंग करते हैं for longer term and short term term, मुझे लगता है कि कल के दिन 345 तक का लेवल ईजिली विजिबल हो सकता है, जो कि इसका एस वन है। जी हाँ दोस्तों, पहले सपोर्ट तक स्टॉक जा सकता है। थ्री फोर्टी फाइव रुपीज़ का लेवल आता है तो डेफिनेटली आप अपना शॉर्ट टर्म अगर प्रॉफिट है तो उसको बुक कर लीजिए, वरना लॉन्ग टर्म में आप पैसा लगा रहे हैं तो डेफिनेटली अपनी पोजीशंस में बने रहें। और मुझे लगता है कि पाँच सौ रुपये का level within this end of year और within this end of one and half years definitely stock पाँच सौ रुपये का लेवल छू सकता है। तो दोस्तों दैट्स इट फॉर वीडियो. अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। Thank you friends for watching this video.